Hello friends, simple videos in cooking में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम हरे वाले टमाटर की बहुत ही हेल्दी सब्जी बनाएंगे। तो सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा किलो हरे टमाटर लिए हैं। हरे टमाटर लाल वाले टमाटर के मुकाबले में बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, जो हमारे शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो इसी के साथ में मैंने यहाँ पे ये चार हरी मिर्च भी ली है। ये तीखी हरी मिर्च नहीं है, इसलिए मैंने चार ली है। अगर आपके पास तीखी वाली हो तो आप कम भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने पंद्रह से बीस कली लहसुन की ली है, एक इंच अदरक का टुकड़ा। तो चलते हैं हम सब्जी बनाने के प्रोसेस पे। तो सबसे पहले हम टमाटर को काट कर तैयार करेंगे। तो इस तरह से जो टमाटर का पीछे का हिस्सा आता है उसको हम हटा देंगे और टमाटर को काट के देख लेंगे कि टमाटर ख़राब तो नहीं है, कोई कीड़ा तो नहीं है। इस तरह से चेक कर लेंगे पहले। उसके बाद हम इसको मोटे-मोटे टुकड़ों में काट कर तैयार कर लेंगे। आप टमाटर को अपने पसंद से किसी भी साइज में काट सकते हैं, जैसी आपको पसंद हो। तो बस इसी तरह से हम सारे टमाटर को काट के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे टमाटर काट लिए हैं। अब हम मीडियम फ्लेम पे एक लोहे के तवे को गरम कर लेंगे और जो हमने ये चार हरी मिर्च ली थी उसको इस तरह से तोड़ के देखेंगे कि मिर्च ख़राब तो नहीं है। तो इस तरह हम मिर्च को तोड़ते हुए लोहे के तवे पे डाल देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। तो सारी मिर्च को इसी तरह से डालेंगे और जो लहसुन लिया था उसको भी मिर्च के साथ में डाल देंगे। और अदरक में से हम थोड़ा सा टुकड़ा काट के अदरक भी डाल देंगे। और तीनों चीज़ों को हम मीडियम टू लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए और इस तरह से दबाते हुए इनको भून लेंगे। जब तक इनके ऊपर हल्का सा कलर नहीं आ जाता तब तक हम इनको भून कर तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे जो तीनों चीज़ें हैं वो अच्छे से भूनकर तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आ गया है और बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है। तो बस अब हम इन सारी चीज़ों को प्लेट में निकाल देंगे और इनको अच्छे से ठंडा कर लेंगे। अब उसी तवे पे हम ये दो चम्मच साबुत वाला धनिया डाल देंगे, एक चम्मच इसमें हम डाल देंगे सौंफ। ये खड़े मसाले हैं, इनको हम भून कर तैयार करेंगे। आधा चम्मच जीरा भी डाल देंगे। अब इसमें हम एक बड़ी इलायची डालेंगे। अगर आपके पास बड़ी इलायची ना हो तो आप छोटी हरी इलायची भी डाल सकते हैं। दो लौंग भी डालेंगे। पाँच से सात काली मिर्च डाल देंगे।
और ये दो तीन टुकड़े दालचीनी के भी डाल देंगे और सारी चीज़ों को हम एक से डेढ़ मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। अगर इनमें से आपके पास कोई सा भी खड़ा मसाला ना हो तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। अब मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है, इसको भी प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए साइड रख देंगे। तो यहाँ पे जो मिर्च, लहसुन और अदरक है वो अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। तो अब हम इनको जो अदरक कूटने वाला मामदस्ता होता है उसके अंदर डाल के इसको कूट के इसका दरदरा सा पेस्ट बना लेंगे। इसको ज़्यादा बारीक नहीं करना है, बस हल्का सा दरदरा हो जाए तब तक हमें इसे कूटना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह का कूट कर तैयार कर लिया है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ, ये ज़्यादा बारीक नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखें। तो ये देखिए इस तरह का होगा। तो अब हम इसको एक कटोरी में निकाल देंगे। इस वाले पेस्ट से जो टमाटर की सब्ज़ी है वो काफ़ी टेस्टी बनती है। और इधर जो हमारे खड़े मसाले हैं वो भी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। इनको हम एक मिक्सी के जार में डाल देंगे और इनको भी अच्छे से पीस कर पाउडर बना लेंगे। तो अब सब्ज़ी बनाने के लिए मीडियम फ्लेम पे कढ़ाई को गरम करेंगे और इसमें हम दो बड़े चम्मच तेल डालकर तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा इसमें हम आधा चम्मच राई डालेंगे, दो चुटकी भर इसमें हम डाल देंगे हींग और दोनों चीज़ों को हम कुछ सेकंड्स के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें दो बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे और प्याज को भी मीडियम फ्लेम पे दो मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे जो हमारे प्याज है उनका कच्चापन अच्छे से निकल जाएगा। तो प्याज हमारे अच्छे से भुन गए हैं, कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ये सिर्फ कलर के लिए होती है, ये तीखी नहीं होती, तो ये कलर के लिए ही डाली जाती है। इससे सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आता है। अब इसमें जो हमने खड़े मसालों को भून के पाउडर बनाया था वो भी डाल देंगे। डेढ़ छोटा चम्मच नमक डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। आप मसाले अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब सारे मसालों को अच्छे से प्याज के साथ में मिक्स कर देंगे और इसमें अब हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालने से जो हमारे मसाले हैं वो जलेंगे नहीं। तो इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरह से। और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे मसाले को ढक के और पाँच मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे जो हमारा मसाला है वो अच्छे से पक जाएगा और तेल भी छोड़ देगा। तो यहाँ पे हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है, तेल अलग हो गया है। तो एक बार इसको हम इस तरह से चला लेंगे। तो आप देख सकते हैं मसाले का जो कलर है वो कितना अच्छा आया है।
अब जो हमने टमाटर काट के रखे थे वो सारे टमाटर इसमें हम डाल देंगे। इसी के साथ में जो हमने मिर्च, लहसुन और अदरक का पेस्ट बनाया था वो भी इस टाइम में ही डालेंगे। तो मैंने सारा डाल दिया है। अब इसमें हम एक चम्मच के करीब चीनी डाल देंगे। चीनी से जो टमाटर है उसकी खटाई थोड़ी सी कम हो जाएगी और जो सब्जी का टेस्ट है वो भी बहुत अच्छा आएगा। अगर आप चीनी ना डालना चाहें तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मसालों के साथ में मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है और टमाटर की सब्ज़ी में पानी हमें बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि जो टमाटर होते हैं उनमें काफ़ी पानी होता है, तो ये अपने ही पानी से अच्छे से पककर तैयार हो जाते हैं। तो मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसको हम ढक के और मीडियम फ्लेम पे पाँच से सात मिनट के लिए पका लेंगे, जब तक जो हमारे टमाटर है वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी सब्ज़ी पककर तैयार हो गई है। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। तो जो टमाटर है वो भी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। मैंने सब्ज़ी को दो तीन बार बीच में चेक कर लिया था और देखिए बिना पानी के ही हमारी टमाटर की बहुत ही स्वादिष्ट ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। तो अब हम चेक कर लेते हैं कि जो हमारा टमाटर है वो पका है या नहीं। तो इस तरह से हम एक टमाटर लेंगे और चम्मच से दबा के देखेंगे। तो ये देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो गया है टमाटर। तो फ्रेंड्स, हमारी गर्मा गर्म हरे टमाटर की बहुत ही हेल्दी सब्जी बनकर तैयार हो गई है। आप इस सब्जी को गर्मा गर्म रोटी, पराठे, नान, चावल, पूरी, पराठे किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत टेस्टी लगती है और सबको बहुत पसंद आएगी। तो अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा इस रेसिपी को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.